हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का वापस से एक बार राजस्थान एकेडमी पर। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हमने आप सभी लोगों के लिए 2nd Grade maths के अंतर्गत वीडियोस अपलोड करी थी और 92 क्लासेस हमने अपलोड कर दी थी। लगभग हम जो है सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल का जो सिलेबस है उसका 50% कोर्स हम कर चुके हैं। और साथ ही साथ मैंने क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए एक अलग से modal paper की प्लेलिस्ट भी लगाई थी, जिसके अंदर हम कर रहे थे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी। और अब दोस्तों वापस से आपका जो है लेक्चर थोड़े दिन के लिए जो बंद किए गए थे 2nd Grade maths के, अब वापस स्टार्ट होंगे। और हमारा लास्ट जो टॉपिक चल रहा था वो था इलिप्स वाला। कौन सा टॉपिक था दोस्तों? इलिप्स का। तो आप सभी लोगों का प्यार जो बना हुआ है उस प्यार को बनाए रखिएगा, आपका पूरा सिलेबस करवाया जाएगा, मतलब करवाया जाएगा। आपको डरना नहीं है कि सर यार थोड़े दिन क्लास बंद कर दी, क्यों करी थी, तो वो रीज़न थे कहीं कि आपकी जो है मेरी तबीयत वगैरह भी ठीक नहीं थी और हमारे स्कूल में भी कई काम थे, अभी प्रैक्टिकल्स स्टार्ट हो चुके थे, उस वजह से मुझे थोड़ा टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो मैं जितनी क्लास lab assistant की कर पा रहा था उन्हीं की करी थी। आपकी वैकेंसी भी अभी आनी है, इस वजह से मैंने सोचा कि थोड़ा सा टाइम देते हैं और जो 92 वीडियोज़ अपलोडेड है वो स्टूडेंट्स देखते हुए आए ताकि हम फिर आगे बढ़ सकेंगे। आप सभी लोगों ने उन्हें कंप्लीट किया होगा। मेरे पास लगातार कमेंट आते रहते थे कुछ स्टूडेंट्स के, जैसे सुनील कुमार है, इसके अलावा शर्मिला बेनीवाल है, कई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके नाम भी अभी याद नहीं हुए हैं, तो वो लगातार कमेंट करते थे। जैसे एक कोमल यादव या ऐसा कुछ नाम है, जिनके लगातार कमेंट्स आते थे कि सर अब नेक्स्ट क्लास कब आएगी, नेक्स्ट क्लास कब आएगी। तो अब आपको टेंशन नहीं लेना है, आपकी क्लासेस अगेन स्टार्ट कर दी गई है। तो आप लोग जो है वापस से लग जाइए अपनी तैयारी में, नोट्स बनाना चालू कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों आज हम समझेंगे इलिप्स को, पहले एक बार रिवीजन करेंगे, उसके बाद आगे का रिवीजन जो है कॉन्सेप्ट वगैरह वो हम सीखना चालू करते हैं। चलिए तो दोस्तों हम पढ़ रहे थे इलिप्स के बारे में। इलिप्स क्या था? Ellipse, an ellipse is defined as a locus of a point which moves in a plane such that a distance from a fixed point bears a constant distance e less than one, less than one to its perpendicular distance from a fixed line. तो ये क्या था कि भाई हमारे पास में एक पॉइंट होगा जो मूव कर रहा होगा और वो ऐसे मूव करेगा कि उसकी एक फिक्स्ड पॉइंट से और एक फिक्स्ड लाइन से जो डिस्टेंस होगी उसका रेशियो जो होगा वो हमेशा लेस देन वन होगा। और मूविंग पॉइंट कौन सा था दोस्तों हमारा, ये है जिसकी देखो एस पी और पी एम, इसकी डिस्टेंस का जो रेशियो है ई, जिसे इसेंट्रिसिटी कहते हैं, वो लेस देन वन आनी चाहिए। किसके लिए? इलिप्स के लिए। फिर मैंने आप लोगों को स्टैंडर्ड इक्वेशन इलिप्स की बताई थी, X square upon A square plus Y square upon B square is equal to one, जब ए ग्रेटर देन बी है तब। तो डायरेक्ट्रिक्स क्या हो जाएगी, प्लस माइनस ए अपॉन में ई, फोकस क्या हो जाएगा plus minus A E comma zero, ठीक है। बी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा A square into one minus E square, focal length क्या हो जाएगी two A E, latus rectum क्या हो जाएगी two B square upon A.
जो फोकल रेडियाई है वो क्या हो जाएगी, ए प्लस ई एक्स और ए माइनस ई एक्स। फिर आपका डायरेक्ट्रिक्स जो है वो आपको बता दिया था, डायग्राम मैंने आपको बता दिया था कि फोकस कहाँ होता है, डायरेक्ट्रिक्स कहाँ होती है, इसके वर्टेक्सेस क्या कहलाते हैं, एक्सिस क्या होती है, ठीक है। फिर हमने बात करी थी ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, जैसे माइनर एक्सिस कौन सा होता है, मेजर एक्सिस कौन सा होता है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जो इनका होता है उसे सेंटर कहते हैं। फिर हमारा मेजर और माइनर एक्सिस जो है इलिप्स के, वो दोनों को एक साथ अगर पूछा जाए तो प्रिंसिपल एक्सिस कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद में हमने बात करी थी जो हमारा अगर x square upon a square plus y square upon b square equal to one ellipse ही है, लेकिन अगर ए ग्रेटर देन बी होता है तो पहले वाली कंडीशन लगती है, जब बी ग्रेटर देन ए हो जाता है तो फॉर्मूले सब चेंज हो जाते हैं और हो जाता है b a square equal to b square into one minus e square. Focus होता जा, फोकस क्या हो जाता है zero comma plus minus b, directrix क्या हो जाती है plus minus b upon e, focal radii क्या हो जाती है बी प्लस ई वाई और b minus e y. Latus rectum क्या हो जाती है टू ए स्क्वायर अपॉन में बी, फोकल लेंथ जो है वो क्या हो जाती है टू बी ई हो जाती है। लेटस रेक्टम क्या हो जाती है टू इंटू ई हो जाती है, ठीक है। इसेंट्रिसिटी और इसेंट्रिसिटी की जो वैल्यू आएगी वो हो जाएगा, आपको पता ही है। या फिर इसे हम ये भी कह सकते हैं कि distance between focus and corresponding directrix, जो आप फोकस ले रहे हैं उसी के साइड की जो डायरेक्ट्रिक्स होती है उसकी इक्वेशन, उसका जो मल्टीप्लाई कर दिया जाता है तो two into e into distance between focus and corresponding directrix, तो हमें लेटस रेक्टम मिल जाती है, ठीक है। ये जो है लेटस रेक्टम होती क्या है two a square upon b, उसको हमने इस फॉर्मेट में लिख दिया है कि हम ये भी कह सकते हैं, अगर हो सकता है कि आपको वो डायरेक्ट इसेंट्रिसिटी की वैल्यू और फोकस और डायरेक्ट्रिक्स की डिस्टेंस देकर के पूछे तो आप डायरेक्ट कर देना two into e into distance, ठीक है। चलिए यहाँ तक की बातें हम कर चुके थे, अब हम आगे बात करेंगे तो नेक्स्ट हमारे बात आ जाती है दोस्तों किसके बारे में, तो नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है आपके ऑक्सिलरी सर्कल के बारे में, ठीक है। तो आप टॉपिक डालिए। अब इस टॉपिक को पूरा अच्छे से समझने के लिए आप पीछे की वीडियो देखिएगा, इसमें तो मैंने जल्दी जल्दी में बताया है सिर्फ, ठीक है। चलिए तो ऑक्सिलरी सर्कल क्या है, ठीक। ऑक्सिलरी सर्कल का बेसिकली मतलब ये होता है कि ऐसा सर्कल आप डिस्क्राइब करिए, वो भी कहाँ, इलिप्स के मेजर एक्सिस पर, और वो जो मेजर एक्सिस है उसे आप डायमीटर मान लीजिए, और फिर डायमीटर अगर मेजर एक्सिस को मानते हैं और जो आप फिर अब सर्कल ड्रॉ करेंगे, जो सर्कल डिस्क्राइब होगा उसे हम कहेंगे ऑक्सिलरी सर्कल। और जो ऑक्सिलरी सर्कल होगा उसका सेंटर और इलिप्स का सेंटर एक ही होगा, और जो इसकी रेडियस है वो किसके इक्वल हो जाएगी, डायमीटर के हाफ, यानी कि सेमी मेजर एक्सिस के इक्वल हो जाएगी। तो अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि बताइए भाई किसी इलिप्स के लिए उसके जो ऑक्सिलरी सर्कल है उसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी। तो ऑक्सिलरी सर्कल की इक्वेशन क्या हो जाएगी ये सब जो है अभी हम जब इसका नोट डाउन करेंगे तो आपके सामने इक्वेशन आएगी। और इसी के साथ एक और नया कॉन्सेप्ट आप सीखेंगे इसेंट्रिक एंगल के बारे में कि इसेंट्रिक एंगल है क्या। ठीक है, चलिए तो आप लिखेंगे a circle described described on major axis of ellipse ellipse as diameter of diameter of circle is called its auxiliary circle. Clearly, clearly its center is center of ellipse. ठीक है, वो तो ऑब्वियस सी बात है भाई, जब मेजर एक्सिस को ही डायमीटर मान के कर रहे हैं तो जो इलिप्स का सेंटर होगा वही सेंटर हो जाएगा ऑक्सिलरी सर्कल का भी। इलिप्स एंड इट्स रेडियस, और इस सर्कल की जो रेडियस है वो क्या हो जाएगी, तो radius is equal to semi major axis, major axis के आधे के बराबर हो जाएगी। समझ में आ गई बात, सेमी मेजर एक्सिस। चलिए अब पहले हम इसका एक डायग्राम बना लेते हैं कि इसका डायग्राम किस प्रकार का बनेगा। तो ये हमने लिया मेजर एक्सिस मान लीजिए, और अब एक हम बना लेंगे इसके ऊपर, मान लो वाइट कलर का लेकर के सर्कल बना देते हैं। ठीक है, ये लो, ये लगभग सेंटर में आ जाना चाहिए, आ गया। ठीक है, चलिए और अब एक इलिप्स का भाग बना देते हैं, ये लो, समझ में आई बात? ठीक है, तो ये है ए, ये है ए डैश, और ये इसका मान लो क्या है, सेंटर। तो इस सेंटर से अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक परपेंडिकुलर डाला और इस सेंटर से ये कलर लेकर के सेंटर से इसको मिला दिया, सपोज करिए। और ये जिस पॉइंट पर मिलाया गया वो है Q, जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं ए कॉस थीटा और ए साइन थीटा। समझ में आ गई बात? ठीक है, क्या मान लिया, ए कॉस थीटा और ए साइन थीटा, क्योंकि हमने ये पॉइंट लिया किसके ऊपर है, सर्कल के ऊपर। लेकिन जो ये इलिप्स है, इस इलिप्स को ये काटेगा ये परपेंडिकुलर, वो मान लो P point पर काट रहा है, और इस P point के कोऑर्डिनेट हो जाएंगे ए कॉस थीटा और बी साइन थीटा। समझ में आई बात? तो हम क्या कर रहे हैं, एक इलिप्स है, इलिप्स के मेजर एक्सिस के अराउंड हमने डायमीटर मान के एक सर्कल खींचा। उस सर्कल के ऊपर जो एक पॉइंट लेंगे उसके कोऑर्डिनेट तो होंगे A cos theta A sine theta, आपको पता ही है, ठीक। और जो इलिप्स है उसके ऊपर जो एक पॉइंट ले रहे हैं उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट हो जाएंगे A cos theta B sine theta, और ये मिल रहे हैं मान लो इस एन पॉइंट पर, ठीक है, नीचे कट करेंगे तो ये जो एंगल बना है ये है थीटा। इस थीटा एंगल को ही हम कह रहे हैं इसेंट्रिक एंगल, ठीक है, समझ में आई बात। और अब यहाँ आप एक चीज़ नोट करेंगे कि वो ये है, थोड़ा सा ये देखिए, ये जो इलिप्स है इस इलिप्स की इक्वेशन तो क्या होगी, तो ई, और इलिप्स की इक्वेशन हो जाएगी x square upon A square plus y square upon B square is equal to one, ठीक है। और जो ये सर्कल है हमारा, इस सर्कल की इक्वेशन क्या हो जाएगी, तो x square plus y square बराबर ए स्क्वायर। समझ में आ गई बात। ये किसकी इक्वेशन है, सर्कल की इक्वेशन है, और ये किसकी इक्वेशन है, इलिप्स की इक्वेशन है, ठीक। अब देखिए दोस्तों, आपने जैसा कि देखा इलिप्स के ऊपर हमने पॉइंट माना है A cos theta B sine theta, और सर्कल के ऊपर माना है A cos theta A sine theta. तो आपको पता है कि भाई x बराबर कोऑर्डिनेट क्या आ रहा है, यहाँ भी a cos theta, यहाँ भी a cos theta. इसे हम पुट करेंगे किस इक्वेशन में, तो इसे हम पुट करेंगे इलिप्स की इक्वेशन में। तो ये हो जाएगा a कॉस थीटा का स्क्वायर अपॉन में A square plus Y square upon B square is equal to one. A square से ए स्क्वायर हो जाएगा टाटा बाय बाय, ठीक है। तो बचेगा क्या, यहाँ बचेगा cos square theta plus Y square upon B square is equal to one. समझ में आ गई बात। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो बी स्क्वायर इधर आ जाएगा, तो ये बन जाएगा क्या दोस्तों, देखिए यहाँ से इसको ले लेते हैं हम एलसीएम और ये बन जाएगा B square cos square theta plus Y square बराबर बी स्क्वायर। यहाँ से वाई स्क्वायर बराबर आ जाएगा B square minus B square cos square theta. जैसे ही यहाँ से हम बी स्क्वायर कॉमन लेंगे तो ये क्या बनेगा, one minus cos square theta, और one minus cos square theta होता है साइन स्क्वायर थीटा, तो ये हो जाएगा Y square is equal to B square sine square theta, यानी वाई बराबर आ जाएगा बी साइन थीटा। समझ में आ गई बात। तो ये हमें यहाँ दिख गया कि देखो A cos theta B sine theta कैसे आया है, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो ये जो है इसको प्रूव करता है कि हाँ भाई ये ए कॉस थीटा और बी साइन थीटा दोनों के दोनों पॉइंट यहाँ पर प्रेजेंट है। समझ में आ गई बात, ठीक है। पहले हमने डायग्राम बना लिया था। अब ये जो थीटा एंगल है ये कितना हो सकता है, तो आपको पता है कि इस थीटा की वैल्यू या तो होगी जीरो, भाई ये पूरा क्यू इसी ए के ऊपर आ जाए, या फिर ये पूरा ऐसे घूम के आए, यानी जीरो से लेकर के मैक्सिमम टू पाई एंगल तक रोटेशन करेगा। तो एंगल और सॉरी इसेंट्रिक एंगल क्या होता है, इसेंट्रिक एंगल होता है ये थीटा जो हमारे सर्कल की रेडियस जो है वो बनाती है। समझ में आ गई बात, ठीक है। तो ये थीटा जो है ये क्या है, तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ इसेंट्रिक एंगल। समझ में आ गई बात, ठीक है। तो आपको पता चल चुका होगा कि इसेंट्रिक एंगल है क्या और ऑक्सिलरी सर्कल क्या होता है, ठीक है। समझ में आ गई बात, क्लियर है। अब अगर आपसे पूछ लिया जाए एक और चीज़ कि ये भाई जो हमने लिखा है ना A cos theta B sine theta, इसे हम इलिप्स की पैरामेट्रिक फॉर्म भी कह सकते हैं। तो आपसे अगर पूछ ले कोई कि इलिप्स की पैरामेट्रिक फॉर्म कौन सी है, तो इलिप्स की पैरामेट्रिक फॉर्म कौन सी होती है? यही P G P bracket A cos theta B sine theta. यानी कि आपको अगर कोई पॉइंट लेना है या पैरामेट्रिक फॉर्म होती क्या है बेसिकली, कि आप जो भी पैरामेट्रिक फॉर्म में इक्वेशन ले रहे हैं या जो पॉइंट ले रहे हैं उनको वापस जब आप इक्वेशन में पुट करें तो आपको वही रिजल्ट मिले जो आपको पहले मिल रहा था। तो आपके पास में जो होता है इलिप्स की equation x square upon A square plus Y square upon B square is equal to one, इसके अंदर जैसे ही x की जगह ए कॉस थीटा और y की जगह b sine theta आप पुट करेंगे तो वन ही आता है। तो अगर आपको इलिप्स की पैरामेट्रिक फॉर्म कहीं पूछी जाती है तो आप इलिप्स की पैरामेट्रिक फॉर्म क्या कहेंगे, A cos theta comma B sine theta. समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? चलिए, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं हम आगे की ओर, और आगे जो है दोस्तों हमारे कॉन्सेप्ट आ जाता है कि ये जो देखिए आप देख रहे हैं कि एन पी क्यू एक लाइन है, तो इसके अंदर जो पी एन है और ये जो पी क्यू है इसका रेशियो कितना होता है, ये रेशियो आपको याद रखना पड़ेगा। तो आप डायरेक्ट यहाँ लिखेंगे कि पी एन अपॉन में पी क्यू, इनका रेशियो जो है वो कितना होता है, तो वो होता है B upon A minus B, और जो कि एक क्या है, कांस्टेंट है। समझ में आ गई बात? तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि पी एन अपॉन में पी क्यू, ये जो है पी एन अपॉन में पी क्यू, इसका रेशियो फिक्स है कितना, बी अपॉन में ए माइनस बी, ठीक है। चलो ये था हमारा ऑक्सिलरी सर्कल का पूरा कॉन्सेप्ट, और मेरे हिसाब से आप सभी लोगों को समझ में भी आया होगा कि ऑक्सिलरी सर्कल है क्या, ठीक। चलो तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर, और नेक्स्ट आ जाता है, आप लिखेंगे position of a point, position of a point with respect to ellipse, ठीक है। ये डब्ल्यू आर टी जो मैंने शॉर्टकट लिखा है इसका मतलब है विथ रेस्पेक्ट टू। तो पोजीशन ऑफ अ पॉइंट, किसी एक पॉइंट की जो है स्थिति क्या है, उसकी पोजीशन क्या है इलिप्स के रेस्पेक्ट में, यानी इलिप्स के ऊपर है, इलिप्स के बाहर है, या वो पॉइंट इलिप्स के अंदर है, इस चीज़ को हम डिसाइड करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, हमारा जो भी फॉर्मूला है उसमें उस पॉइंट को पुट कर देंगे। तो हम यहाँ डायग्राम छोटा सा बना देते हैं। सपोज करिए ये इलिप्स है, ये इसका एक्सिस आ जाएगा, और ये यहाँ से एक लाइन के माध्यम से हम देखेंगे कि ये जो पी पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट है क्या, एक्स कॉमा वाई, और ये मान लो कट कर रहा है, क्यू पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट है X one comma Y one. समझ में आ गई बात। तो हम यहाँ डिसाइड करना चाहते हैं कि ये जो पी पॉइंट है ये पी पॉइंट अंदर है, बाहर है या फिर ऊपर है। ठीक, चलिए तो दोस्तों देखिए ये और ये पॉइंट है एन, तो आपका जो पी एन स्क्वायर है यानी पी और एन की जो डिस्टेंस है वो ज़्यादा है, बराबर है, कम है क्यू एन स्क्वायर से, उससे हमें पता चलेगा। यानी कि पी एन और क्यू एन के बीच में क्या रिलेशन है, पी एन बड़ा है क्यू एन से या पी एन बराबर है क्यू एन के या पी एन छोटा है क्यू एन से, उसके अकॉर्डिंग डिसाइड होगा कि ये पॉइंट आउटसाइड होगा, इनसाइड होगा या ऑन होगा। तो अगर पी एन स्क्वायर बड़ा आता है तो इसका मतलब है कि ये जो पी पॉइंट है ये आउटसाइड में है। अगर बराबर आ जाता है तो हम कहेंगे उसके ऊपर ही है, और अगर छोटा आ जाता है तो हम कहेंगे इनसाइड है। समझ में आ गई बात? ठीक है, तो हम यहाँ लिखेंगे कि देखो भाई पी पॉइंट जो है वो क्या है, सपोज चलिए ऐसा करते हैं, इनका नाम दूसरा देते हैं, एक्स और वाई देंगे तो वापस इक्वेशन वही आएगी, तो आप सोचेंगे क्या हुआ ये। तो X one comma Y one और इसके कोऑर्डिनेट मान लो आप क्या हो जाएंगे दोस्तों, अरे X one comma Y two, क्योंकि एक्स तो जो है वो कॉमन ही रहेगा, केवल वाई चेंज होगा। तो देखो अब क्या हो जाएगा, एक्स वन का स्क्वायर अपॉन में A square plus Y one का square upon B square is greater than equal to less than किसके, अरे भाई अब जो पॉइंट आएगा वो क्या हो जाएगा, X one square upon A square plus Y two square upon B square. समझ में आ गई बात? ठीक है, अब देखिए हमारे पास में दोस्तों आ चुका है क्या, एक्स वन स्क्वायर अपॉन में A square plus Y one square upon B square is greater than equal to और लेस देन। तो अब हमें यहाँ डिसाइड करना है कि जो है आपके इसकी वैल्यू क्या आ रही है। तो आप बताइए, थोड़ा सा सोचिए, वरना मैं बताता हूँ आपको। हाँ जी दोस्तों, तो मेरे हिसाब से कुछ स्टूडेंट्स के पकड़ में आया होगा। क्या होगा कि ये जो पॉइंट है, देखो ये जो है ये पूरा X one square upon A square plus Y two square upon B square कितना हो जाएगा, वन।
सर वन कैसे सर? अरे भाई देख, ये जो क्यू पॉइंट है ये हमने कहा लिया था इलिप्स के ऊपर, और किसी भी पॉइंट को इलिप्स के ऊपर अगर हमने ले रखा है तो जैसे ही उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट उसमें पुट किए जाएंगे तो वो इलिप्स की इक्वेशन को रिप्रेजेंट करेगा। और इलिप्स की इक्वेशन क्या कहती है कि X square upon A square plus Y square upon B square is equal to होता है वन, तो ये हो जाएगा पूरा वन। तो अब हमारे पास इक्वेशन क्या आ जाएगी, एक्स वन का square upon A square plus Y one का square upon B square is greater than equal to less than one. समझ में आ गई बात? इस वन को अब इधर ले आएंगे हम, ठीक है। ये मैं थोड़ा सा यहाँ यूज कर रहा हूँ, ये लीजिए। अब ये क्या हो जाएगा, X one square upon A square plus Y one square upon B square minus one is greater than equal to less than zero हो जाएगा। समझ में आ गई बात? तो अब आपको ये याद रखना है कि जैसे ही आप किसी भी पॉइंट को, जो भी आपके पास पॉइंट दे रखा हो, जिस भी पॉइंट के पोजीशन की बात की गई हो, आप उस पॉइंट को क्या करेंगे, इलिप्स के अंदर पुट करेंगे। पुट करने पर अगर उसकी वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आ रही है तो आप कहोगे कि वो पॉइंट आउटसाइड है। अगर इक्वल टू जीरो आ जाए तो आप कहोगे कि वो इलिप्स जो है उसी के ऊपर वो पॉइंट स्थित है। और अगर लेस देन जीरो आ जाएगा तो आप कहोगे कि वो जो पॉइंट है वो पॉइंट इनसाइड है, वो पॉइंट उसके अंदर है, इलिप्स के अंदर है। तो ये बात हो गई किसकी, एक पॉइंट के पोजीशन की, किसके रेस्पेक्ट में, इलिप्स के रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो क्या याद रखोगे, ग्रेटर देन जीरो है तो आउटसाइड, इक्वल टू जीरो है तो on this ellipse, and less than zero है तो इनसाइड द इलिप्स, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आ जाता है लाइन एंड इलिप्स की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, लाइन एंड इलिप्स, ठीक है। मतलब अभी हमने बात करी एक पर्टिकुलर पॉइंट की, लेकिन ऐसे ही इनफाइनाइट पॉइंट को अगर मिलाते हैं तो क्या बनती है, एक लाइन बनती है। तो अब हम बात करने जा रहे हैं उस लाइन की और इलिप्स की एक दूसरे के रेस्पेक्ट में पोजीशन की, यानी वो जो लाइन है वो इलिप्स को टच करेगी, इलिप्स को कट करेगी, इलिप्स से दूर है, इसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले मान लो लाइन की इक्वेशन, सिंपलेस्ट इक्वेशन क्या हो सकती है, y is equal to m x plus c. और इलिप्स की इक्वेशन क्या होती है, x square upon a square plus y square upon b square is equal to one, ये होती है। अब देखिए आप इस y को इस इक्वेशन में पुट कर दीजिए, यानी कि x square upon a square plus m x plus c का स्क्वायर अपॉन में b square is equal to one. समझ में आ गई बात। अब इसको हम थोड़ा सा सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के लिए क्या करें, तो वही एलसीएम वगैरह ले लीजिए। तो क्या हो जाएगा, b square x square plus a square गुणा एम एक्स प्लस सी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ठीक है। और इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो b square x square plus हो जाएगा a square m square x square plus two m x c और ये इधर आ जाएगा ए स्क्वायर, तो ये हो जाएगा two a square m c x plus a square c square बराबर हो जाएगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ठीक है। चलिए अब इधर जो है हम इसमें और इसमें एक्स स्क्वायर कॉमन आ रहा है, इसको ले लो बाहर, तो b square plus a square m square multiply हो जाएगा एक्स स्क्वायर से। फिर इधर क्या आ जाएगा, two a square m c और ये एक्स प्लस ये क्या बचा जो कांस्टेंट है a square c square minus a square b square बराबर जीरो। तो हमने एक ये दिख रहा होगा, हमारी अगर आंखें इतनी तेज हैं, हमारी आंखें इतनी तेज हैं तो हमें ये दिख रहा होगा बेटा कि ये इक्वेशन क्या है, x के अंदर क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। और अगर x के अंदर क्वाड्रेटिक है इसका मतलब यहाँ से x की दो वैल्यूज आएगी, ठीक है। और x की अगर दो वैल्यूज आ रही है तो हम पहले यहाँ ये देखना चाहेंगे कि जो दो रूट्स आएंगे, दो जो x की वैल्यूज आएगी वो रियल आएगी या दोनों कॉम्प्लेक्स आएगी या एक रियल और एक जो है काम की नहीं या नेगेटिव या कैसी आएगी, वो देखने के लिए क्या करते हैं, डिस्क्रिमिनेंट निकालते हैं। और डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है, b square minus four a c. B square क्या है, तो ये b है, इसका स्क्वायर यानी टू A square M C, इसका स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू क्या है, B square plus A square M square into C, तो क्या हो जाएगा A square C square minus A square B square, ठीक है। इसको करेंगे सॉल्व, ये हो जाएगा four A four M square C square minus, अब ये फोर एज it is रहने दीजिए और इसका इसका मल्टीप्लाई करिए तो क्या हो जाएगा, देखो B square A square C square, तो ये हो जाएगा A square B square C square, ठीक। फिर इसका मल्टीप्लाई इससे, तो ये माइनस माइनस प्लस और ये हो जाएगा four A square B four, ठीक है। फिर इसका इससे भी हो गया, इसका इससे भी हो गया, अब इसका इससे और इससे, तो ये हो जाएगा क्या, minus four A four M square C square, और एक हो जाएगा ये माइनस है, ये माइनस है, ये हो जाएगा plus four A four B square M square. समझ में आ गई बात, ठीक है। इसको करो थोड़ा सा सॉल्व। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा भाई, देखो four A square A square A square सब में से कॉमन आएगा, तो ये बाहर आ गया फोर ए स्क्वायर। अब जो जो बचा है अंदर उसको लिख देंगे, तो अंदर क्या बचेगा, एक तो यहाँ से बचेगा A square M square C square, फिर minus B square C square, ठीक है, फिर इधर प्लस का बी फोर, फिर माइनस का A square M square C square, और फिर प्लस का क्या हो जाएगा A square B square M square, ये बचेगा। अब इसमें जो काटा पीटी हो रही है उनको काट डालो, काटेंगे किसको, ये A square M square B C square, ठीक है, ये हो गया काटा पीटा कंप्लीट। अब बचा वो लिख लो फोर ए स्क्वायर गुणा क्या हो जाएगा दोस्तों, तो ये हो जाएगा अब आपके पास में क्या हो जाएगा, अरे जल्दी बोलिए भाई, देखो यहाँ कुछ काटा पीटी और हो रही है क्या, देखिए देखिए हम यहाँ, अच्छा अच्छा इसमें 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 बी स्क्वायर और कॉमन ले लेते हैं, लो ये बी स्क्वायर बाहर ले लिया, तो क्या बचेगा अब, केवल और केवल देखो ये बचा बी स्क्वायर, इधर से बचेगा ए स्क्वायर एम स्क्वायर, इधर से बचेगा माइनस का सी स्क्वायर। समझ में आ गई बात। तो four A square B square गुणा A B square plus A square M square minus C square, ये आ गया। अब यहाँ अब हम ये देखेंगे कि तीन कंडीशन हो सकती है। पहली क्या होगी, डी ग्रेटर देन जीरो हो सकता है, अब d greater than zero है, इसका मतलब ये देखो फोर तो कांस्टेंट है, पॉजिटिव है, ए स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव आएगा, बी स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव आएगा। तो ये जो अंदर वाला है ये ग्रेटर देन जीरो है या लेस देन जीरो है या इक्वल टू जीरो है, उस पर डिपेंड करेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि B square plus A square M square अगर ग्रेटर देन सी स्क्वायर है तो हम क्या कहेंगे कि ये इसको, ये जो लाइन है हमारी, ये इलिप्स को दो भागों में कट कर रही होगी अलग अलग जगह, यानी ये इलिप्स है तो इसको ये लाइन इस टाइप से होगी। क्यों? अरे भाई देखो दो वैल्यूज आएगी यहाँ से एक्स की, तो दो वैल्यूज आएगी तो दो जगह कट करनी ही चाहिए, और ग्रेटर देन जीरो है यानी दोनों के दोनों रूट्स जो होंगे वो रियल होंगे और डिस्टिंक्ट होंगे। अब रियल रूट्स हैं और डिस्टिंक्ट रूट्स हैं, इसका मतलब ऑब्वियस सी बात है दो जगह कट करेगी करेगी। तो ये लाइन जो है फिर क्या हो जाएगी, तो लाइन is a secant. समझ में आ गई बात? तो ये लाइन क्या हो जाएगी, सिकेंट हो जाएगी, यानी दो जगह पर कट करेगी। चलो दूसरा पॉइंट, अगर d इक्वल टू जीरो हो जाए यानी कि क्या हो जाए, b square plus A square M square equal to में क्या हो जाए, सी स्क्वायर हो जाए। ठीक है, अगर ये हो गया तो हम क्या कहेंगे कि ये जो कंडीशन है ये क्या कंडीशन हो गई, ये कंडीशन ऑफ टेंजेंसी हो जाएगी। तो आप लिख लीजिए कि कंडीशन ऑफ टेंडेंसी। ठीक है, कंडीशन ऑफ टेंजेंसी का, टेंजेंसी का मतलब है कि ये जो लाइन है ये इसकी टेंजेंट बनने वाली है, यानी ये जो इलिप्स है इस इलिप्स को ऐसे, एक मिनट एक मिनट, ये जो लाइन है ये ऐसे इलिप्स को केवल टच कर रही होगी। समझ में आ गई बात, एक पॉइंट के ऊपर। क्यों? क्योंकि भाई d इक्वल टू जीरो है तो x की दो वैल्यू आएगी और दोनों की दोनों सेम वैल्यू आएगी। सेम वैल्यू आएगी यानी सेम पॉइंट को रिप्रेजेंट करेगी। सेम पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रही है और लाइन अगर उसी पॉइंट से जा रही है, इसका मतलब वो क्या है, टेंजेंट है। तो किसी भी लाइन के इलिप्स की टेंजेंट है या नहीं है उसकी कंडीशन क्या होगी, तो उसकी कंडीशन हो जाएगी b square is equal to, sorry b square plus A square M square is equal to C square अगर आ रहा है तो, तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि जो टेंजेंट है उसका स्लोप क्या होगा, सॉरी इक्वेशन क्या होगी, तो tangent of स्लोप m, अगर उसका स्लोप m है तो टेंजेंट की इक्वेशन हो जाएगी y is equal to m x plus minus under root a square m square plus b square. यहाँ से आ जाएगा ना भाई, c is equal to आ जाएगा अंडर रूट में, तो y टेंजेंट की इक्वेशन क्या आ जाएगी, y is equal to m x plus minus under root a square m square plus b square. समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। चलिए थर्ड कंडीशन क्या आती है, थर्ड आती है अगर d लेस देन जीरो हो जाए। D लेस देन जीरो का मतलब जो दोनों रूट्स हैं वो एग्जिस्ट ही नहीं करेंगे। अब दोनों रूट्स एग्जिस्ट नहीं कर रहे, इसका मतलब क्या हुआ, ये जो b square plus a square m square है ये लेस देन सी स्क्वायर होगा, और अगर ये लेस देन सी स्क्वायर हुआ तो जो लाइन है वो लाइन ना तो इसको टच कर रही होगी ना इसको इंटरसेक्ट कर रही होगी, कोई लेना देना नहीं होगा, आउटसाइड the ellipse होगी। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। तो कोई भी लाइन, कोई भी एक लाइन है हमारे पास में, वो लाइन इलिप्स को क्या कर रही है, कट कर रही है, एज ए टेंजेंट है उसके लिए, या उससे कोई लेना देना नहीं है। ये सब चीज़ किस पर डिपेंड करेगी, तो ये डिपेंड करेगी b square plus a square m square is equal to c है, ग्रेटर देन सी है, लेस देन सी स्क्वायर है। जो भी होगा, अगर ग्रेटर देन सी स्क्वायर है तो वो लाइन दो पॉइंट पर कट करेगी, अगर इक्वल टू सी स्क्वायर आ गया तो वो लाइन जो है एज ए टेंजेंट हो जाएगी, ठीक है। तो इसकी इक्वेशन क्या बन जाएगी टेंजेंट की, y बराबर m x plus minus under root a square m square plus b square. और अगर लेस देन सी स्क्वायर हुआ तो वो लाइन जो है ना तो टच कर रही होगी, ना ही उसके पास में टच होकर भी जा रही होगी, ना कट कर रही होगी, कुछ लेना देना नहीं होगा, आउटसाइड the ellipse हो जाएगी। अब आपको पता है कि कोई भी लाइन अगर टेंजेंट है तो ये जो पॉइंट है, जिस पॉइंट पर टेंजेंट उसे टच करती है उस पॉइंट को क्या कहते हैं, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट कहते हैं। तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो है उसके कोऑर्डिनेट्स क्या आएंगे वो अब हम निकालने जा रहे हैं, ठीक है। चलिए तो आप लिखिए point of contact, point of contact. तो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट क्या हो जाएगा, मतलब ये जो हमारा इलिप्स है इसके भाई टेंजेंट होगी, ये रही टेंजेंट लो। तो ये जो पॉइंट है, जिस पॉइंट पर वो उसको टच कर रहा है, ये पी पॉइंट जिसके कोऑर्डिनेट मान लो x one comma y one है, तो हम एक्स वन और वाई वन की वैल्यू निकालना चाहते हैं। तो टेंजेंट की इक्वेशन है क्या, y बराबर m x plus minus under root a square m square plus b square, ये है, ठीक है। और इस इलिप्स की इक्वेशन क्या है, तो इलिप्स की इक्वेशन है एक्स स्क्वायर अपॉन में a square plus y square upon में b square is equal to one. और आप लोग जानते होंगे कि किसी भी इलिप्स की टेंजेंट अगर हमें लिखनी है तो हम कैसे लिख सकते हैं टेंजेंट, तो टेंजेंट लिखी जाती है x गुणा x one upon a square plus y गुणा y one upon b square is equal to one से, ठीक है। तो इसको दे दो आप सेकेंड इक्वेशन और ये हमारी है फर्स्ट इक्वेशन। अब एक इलिप्स है, उसकी टेंजेंट की इक्वेशन दो लिखी जा रही है। एक टेंजेंट की इक्वेशन हमने मान ली कि y बराबर m x plus minus under root a square plus a square m square plus b square है, और एक हमने इलिप्स की इक्वेशन से टेंजेंट की इक्वेशन बनाई, वो क्या आई, x dot x one upon a square plus y dot y one upon b square. ये दोनों की दोनों आइडेंटिकल है, first and second equations are identical, ठीक है। अब ये अगर आइडेंटिकल है तो इसका मतलब ये दोनों की जो भी वैल्यूज आएगी, रेशियोज आएंगे, वो इक्वल आएंगे। तो देखो भाई, इसमें जो x है उसका कोफिशिएंट क्या है, x one square x one upon a square, और इसमें x का कोफिशिएंट क्या है, m, तो वो इक्वल होगा किसके, देखो तो एक्स वन, ठीक है, अपॉन ए स्क्वायर अपॉन में हो जाएगा m, ये इक्वल होगा किसके भाई, जब दोनों लाइनें सेम है तो आपको पता होगा a one upon a two, b one upon b two, c one upon c two, तीनों इक्वल होने चाहिए। यहाँ पर हो जाएगा y one upon b square upon में y का कोफिशिएंट है एक, is equal to इधर कांस्टेंट की वैल्यू है एक और उधर कांस्टेंट की वैल्यू क्या है, a square m square plus b square. ये जो हमारे पास में अलग अलग वैल्यूज आई, यहाँ से जैसे ही हम कंपैरिजन करेंगे तो x1 की वैल्यू निकल करके क्या आ जाती है, minus a square m upon Under root A square M square plus B square. और वाई वन की वैल्यू क्या आ जाती है, तो वाई वन की वैल्यू आ जाएगी बी स्क्वायर अपॉन में under root A square M square plus B square. समझ में आ गई बात, क्लियर है। तो एक्स वन और वाई वन यानी कि पॉइंट ऑफ कांटेक्ट जो होगा उसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, तो उसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे माइनस का A square upon M upon में under root A square M square plus B square, और वाई वन क्या हो जाएगा बी स्क्वायर अपॉन में under root A square M square plus B square. ठीक है, अब देखिए दोस्तों, हम अगर इसे थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म में लिखने का प्रयास करें तो देखिए एक मिनट, हम इसे शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, इसे लिखेंगे ए स्क्वायर एम अपॉन, ये अल्टीमेटली पूरा का पूरा है क्या भाई, सी तो है, तो ये सी और इधर भी हो जाएगा बी स्क्वायर अपॉन में सी। समझ में आ गई बात। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, ऐसे याद नहीं रखें तो ये शॉर्ट फॉर्म भी याद रख सकते हैं कि पॉइंट ऑफ कांटेक्ट क्या होता है, minus A square M upon में सी और बी स्क्वायर अपॉन में सी। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? अगर आप सभी लोगों के लिए बात क्लियर है तो आप लोगों को ये याद रखना है कि आप लोगों के ये जो हमने आज तीन कॉन्सेप्ट पढ़े, पहला ऑक्सिलरी सर्कल, उसके बाद में पोजीशन किसकी, पॉइंट की, उसके बाद में पोजीशन किसकी, लाइन की। तो ये तीनों चीज़ें आपको याद रखनी है। इन पर बेस्ड कल हम क्वेश्चन और आगे की जो थ्योरी है, जैसे डायरेक्ट्रिक्स सर्कल जो है या डायरेक्टर सर्कल है, उसके बारे में पढ़ेंगे। और एक हम पढ़ेंगे कि अगर इलिप्स के ऊपर किसी एक बाहरी पॉइंट से दो टेंजेंट डाली जाती है और उन दोनों टेंजेंट के बीच एंगल कितना होगा, दोनों जो टेंजेंट डाली गई उनके पॉइंट ऑफ कांटेक्ट क्या होंगे, उनके जो, अ, स्लोप होंगे उनके बीच में रिलेशन क्या होंगे, जिनसे क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। उसके बाद में इलिप्स भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा, यानी इलिप्स के अब एक बड़ा लेक्चर या फिर छोटे-छोटे आधे-आधे घंटे के दो लेक्चर आ सकते हैं। उसके बाद में ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हो जाएगा। धन्यवाद आप सभी लोगों का दोस्तों, आप सभी लोग अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिएगा। और जो भी स्टूडेंट अब वापस से सो गए थे, जिन्हें ये लग रहा था क्लास नहीं आएगी, उन्हें जल्दी से शेयर करके बता दीजिए कि भाई क्लास वापस स्टार्ट हो चुकी है, नोट्स बनाना चालू करो। धन्यवाद।